Rajasthan में रसूखदारों ने फोन टैपिंग से जुड़ा मामला एक बार फिर सुर्खियों में है। वजह फिर से सीएम अशोक गहलोत के ओएसडी लोकेश शर्मा की ही है, जिन्हें फिर दिल्ली तलब किया गया है। दिल्ली क्राइम ब्रांच ने उन्हें नोटिस भेजा है। फोन टैपिंग मामले में दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने समन भेजा है। इस ताजा नोटिस में उन्हें आगामी 12 नवंबर को हाजिर होना का निर्देश भी दिया गया है। इससे पहले 24 जुलाई को पहला और 22 अक्टूबर को दूसरा समन भेजा गया था, लेकिन लोकेश शर्मा क्राइम ब्रांच के समक्ष पेश नहीं हुए थे। सो ये ताजा नोटिस तीसरा है। क्राइम ब्रांच की नोटिस में स्पष्ट तौर पर 12 नवंबर 2021 यानी शुक्रवार को पूछताछ के लिए हाजिर होने का निर्देश दिया गया है। और Rajasthan में भूचाल ला देने वाला फोन टैपिंग विवाद बीते साल सुर्खियों में रहा था। इसमें सांसद के खरीद जो फरोख्त थे उन्हें भी इसमें शामिल किया गया था और फोन टैपिंग की कुछ ऑडियो भी वायरल हुए थे। इसमें कांग्रेस के विधायक की खरीद फरोख्त की बात सामने आई थी और आरोप मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के ओएसडी लोकेश शर्मा पर लगे थे। इस मामले में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत पर विधायकों की खरीद का आरोप लगा था और इसी को देखते हुए गजेंद्र सिंह शेखावत ने दिल्ली में Rajasthan में हुई फोन टैपिंग मामले पर शिकायत दर्ज करवाई थी। शिकायत में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के ओएसडी लोकेश शर्मा का नाम था और दिल्ली पुलिस ने मार्च में फोन टैपिंग का मामला दर्ज कराया था। 24 जुलाई 2021 को पहले समन में लोकेश शर्मा कोरोना संक्रमण के बढ़ते आंकड़ों के बीच नहीं गए थे। उन्होंने ईमेल के जरिए वर्चुअल पेश होने की बात कही थी और इसके बाद दूसरा समन 22 अक्टूबर का था, जिसमें दिल्ली क्राइम ब्रांच के समक्ष उपस्थित होने के लिए लोकेश शर्मा जयपुर से दिल्ली के लिए चले गए थे, लेकिन लोकेश शर्मा दिल्ली क्राइम ब्रांच के समक्ष पेश होने की जगह वापस जयपुर लौट आए और उन्होंने अपने स्पष्टीकरण जारी करते हुए किया था। और आपको ये भी बता दें कि पारिवारिक कारणों से वो दिल्ली पुलिस के समक्ष अपना बयान दर्ज नहीं करा सकते। सवाई माधोपुर दौसा एसीबी ने भी अब बड़ी कार्रवाई करते हुए सवाई माधोपुर में ही खाद्य सुरक्षा अधिकारी प्रेमचंद्र जैन को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। एसीबी ने शिकायत मिलने के बाद योजनाबद्ध तरीके से घूसखोर अधिकारी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी के वक्त जैन दस हजार रुपए ऐंठ रहा था। अफसर ने होली तक सैंपलिंग और कोई चेकिंग नहीं करने की एवज में पीड़ित के रिश्वत की मांग की थी और एसीबी डिप्टी एसपी राजेश कुमार सिंह के नेतृत्व में कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। फिलहाल एसीबी अफसर से जानकारियां इकट्ठा कर रही हैं और एसीबी महानिदेशक भगवान लाल सोनी ने बताया कि परि वादी ने ही एसीबी टीम दौसा को शिकायत की और जिसमें इस बात का जिक्र था कि सवाई माधोपुर का खाद्य सुरक्षा अधिकारी प्रेमचंद्र जैन उसके प्रतिष्ठान के लिए भी सैंपलों पर कोई नेगेटिव रिपोर्ट ना जारी करने और होली के त्योहार तक कोई सैंपल नहीं लेने की एवज में बीस हजार रुपए की रिश्वत मांग रहा है। परिवारवादी की शिकायत के बाद ही एसीपी दौसा के उप अधीक्षक राजेश कुमार सिंह ने भी शिकायत का सत्यापन किया और शिकायत का सत्यापन होने के बाद बुधवार सुबह एसीबी टीम दौसा ने आरोपी खाद्य सुरक्षा अधिकारी प्रेमचंद्र जैन को परिवादी से ही दस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार भी कर लिया। आरोपी ने भी परिवादी से ही दस हजार की रिश्वत शिकायत का सत्यापन करते समय ले लिया था और एसीबी टीम आरोपी के सवाई माधोपुर और गंगापुर में मौजूद आवास पर तलाशी कर रही है और आरोपी के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। मंत्रिमंडल विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों की चर्चाओं के बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और Rajasthan कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा Delhi पहुंच चुके हैं। वहीं प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार, राजनीतिक नियुक्तियों के जरिए कांग्रेस कार्यकर्ताओं को सत्ता में भागीदारी देने की मांग करने वाले सचिन पायलट आज Delhi से Rajasthan लौट रहे हैं। इस सब के बीच ही सबसे बड़ा सवाल ये है कि राजनीतिक नियुक्तियां या फिर मंत्रिमंडल विस्तार की मांग उठाने वाले सचिन पायलट कैंप के नेताओं को क्या इस नए मंत्रिमंडल में जगह मिलेगी? सचिन पायलट सीधे अप-, अपनी विधानसभा टोंक पहुंचेंगे और जहां वो नगर परिषद के सभापति अली अहमद के पिता को श्रद्धांजलि देंगे और इसके बाद सचिन पायलट निवाई पहुंचेंगे, जहां वो पूर्व प्रधान रामकरण गुज्जर को श्रद्धांजलि देंगे। वहीं गुरुवार को सचिन पायलट दौसा के दौरे पर रहेंगे, जहां वो जिरोता में पूर्व प्रधान किशन लाल बैरवा की मूर्ति का अनावरण करेंगे। बता दें कि Delhi से निकलने से पहले ही पायलट ने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल से मुलाकात की है।